नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gaadi Start की एक और नई वीडियो में। तो गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं honda CBR 150R के बारे में। और गाइस, इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि कैसी है ये बाइक, क्या-क्या इस बाइक में नए फीचर्स हैं और किस प्राइस में ये बाइक इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च होएगी और गाइस क्या आपको इस बाइक से माइलेज मिलेगी, कितनी इस बाइक की टॉप स्पीड है, ये सारी चीजें गाइस आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। और गाइस इस वीडियो में हम ये भी बात करेंगे कि क्या ये बाइक Yamaha R five version 4 जो कि बहुत ही जल्द इस बाइक के साथ लॉन्च होने वाली है, कि क्या ये बाइक उस बाइक को टक्कर दे पाएगी या नहीं। तो गाइस ये सारे क्वेश्चन आज आपके इस वीडियो में सॉल्व होने वाले हैं। और गाइस अगर आप इस बाइक के बारे में और इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो यार डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को फॉलो कीजिए। तो गाइस आप बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक की लुक्स के बारे में। तो गाइस फ्रंट से इस बाइक का लुक कुछ इस तरह का है गाइस। गाइस आपको इस बाइक के अंदर ड्यूल एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलते हैं। और गाइस रेयर का लुक इस बाइक का कुछ इस प्रकार का है। और गाइस रेयर में आपको एलईडी टेल लाइट देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस जो ये Honda CBR 150R है बहुत सारी फॉरेन कंट्री में लॉन्च हो चुकी है। और गाइस इंडिया में हमें नवंबर के आसपास ये वाली जो बाइक है वो हमें देखने को मिलेगी। और गाइस जो ये बाइक है वो चार कलर में अवेलेबल होगी। और गाइस बहुत सारी फॉरेन कंट्री में इस बाइक का प्राइस इंडियन करेंसी के हिसाब से एक लाख पैंतालीस हजार एक्स शोरूम प्राइस है। और गाइस मे भी ये इंडिया के अंदर शायद डेढ़ लाख के आसपास हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि गाइस इसी रेंज में हमारी Yamaha R one five version 3 और पल्सर आर एस टू हंड्रेड देखने को मिलती है। बात करें गाइस इस बाइक के कुछ की फीचर्स की, तो गाइस इस बाइक के अंदर आपको assist and slipper clutch, liquid cooling, fully digital instrumental cluster, dual channel ABS और गाइस ऐसे बहुत सारे फीचर्स आपको इस बाइक में देखने को मिलेंगे, जिनका हम वीडियो में आगे जाके आपको डिटेल में बताने वाले हैं। तो गाइस मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक पूरा देखिएगा। तो गाइस बात करते हैं इस बाइक के इंजन की। तो गाइस ये बाइक आएगी 149 सीसी सिंगल सिलेंडर DOSC 4 valve engine के साथ, जो कि गाइस प्रोड्यूस करेगा 17.1 पीएस की मैक्सिमम पावर और 14.4 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क। और गाइस इस बाइक में आपको 6 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा। और गाइस बात करें इस बाइक के माइलेज फिगर्स की, तो गाइस इस बाइक में आपको 35 से लेके 38 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज आसानी से मिल जाएगी। और गैस किसी भी बाइक से माइलेज निकालना वो आपके राइडिंग कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। बात करते हैं गैस इस बाइक की टॉप स्पीड की। तो गैस इस बाइक की टॉप स्पीड रहने वाली है 136 किलोमीटर पर आवर और guys 0 to 100 kilometre per hour जाने में ये बाइक सिर्फ़ 11 सेकंड लेती है। और गाइस जो इस बाइक का फ्रेम है, वो बिल्ड किया गया है डायमंड डिज़ाइन फ्रेम पे, जो कि गाइस काफ़ी लाइट वेट होता है। और जो बाइक्स के मैन्युफैक्चर होते हैं, उनकी भी यार बाइक के प्राइस में थोड़ी कॉस्ट कटिंग हो जाती है और इससे जो बाइक का प्राइस है, वो थोड़ा कम मिलता है हमको। तो गाइस बात करते हैं यार इस बाइक के सस्पेंशन सेटअप की। तो गाइस फ्रंट में आपको देखने को मिलेंगे adjustable pre load inverted fork suspension और गाइस आपको रेयर में देखने को मिलेंगे एडजस्टेबल प्रीलोड मोनोशॉक सस्पेंशन। और गाइस इस बाइक में आपको बहुत फ्रंट और रेयर का जो टायर रहेगा वो सतारह इंच का मिलेगा। बात करें गाइस फ्रंट टायर वेट की, वो रहेगी 100 mm की और गाइस रेयर टायर वेट रहेगी वो रहेगी 130 mm की। और गाइस इस बाइक में आपको बहुत फ्रंट और रेयर में डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलेगी। और guys as a safety point of view आपको इस बाइक में डुअल चैनल एबीएस भी देखने को मिलेगा। और गाइस बात करते हैं इस बाइक के इंस्ट्रूमेंटल कंसोल की। तो गाइस इस बाइक के अंदर आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल कंसोल देखने को मिलेगा। गाइस इस कंसोल के अंदर आपको low fuel warning, engine temperature, gear position indicator, gear shift light, service light, ABS warning और ऐसे बहुत सारे फीचर आपको इस कंसोल के अंदर देखने को मिलेंगे। और गाइस कुछ इस तरह की लुक है इस बाइक के कंसोल की। तो गाइस बात करते हैं इस बाइक के कुछ डायमेंशन और कैपेसिटी के बारे में। तो गाइस इस बाइक के जो ओवरऑल लेंथ है वो है 1983 mm, ओवरऑल विड्थ है गाइस 694 mm की, ओवरऑल हाइट है इस बाइक की 1077 mm की। और गाइस जो इस बाइक का व्हील बेस है वो है 1310 mm का। और गाइस ग्राउंड से लेके जो सीट की हाइट है वो है 782 mm की। और गाइस जो इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 160 mm की। और गाइस जो इस बाइक का फ्यूल टैंक है वो है 12 लीटर का। और, और गाइस जो इस बाइक का कर्व वेट आने वाला है वो है 137 केजी का। तो गाइस हमने यार बाइक के लुक्स तो देख लिए हैं, तो यार एक बार इस बाइक के एग्जॉस्ट को हम चेक कर लेते हैं कि कैसा है इस बाइक का स्टॉक एग्जॉस्ट। तो गाइज कैसा लगा आपको यार मेरा ये वीडियो, प्लीज मेरे साथ comment सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। अगर गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और गाइज ऐसी और इन्फॉर्मेशन के लिए यार आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो गाइज बहुत ही जल्द मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे।